Hello friends, welcome to my YouTube channel. मैं अलका आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। दोस्तों, अगर आपने अभी तक मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा।
अपनी विंटर डाइट में सोया सॉस को ज़रूर शामिल करें क्योंकि ये बहुत ही ज़्यादा लाभदायक होता है। सोया मधुमेह को नियंत्रित करता है, यह पाचन शक्ति को बढ़ाता है, हड्डियों को स्वस्थ व मजबूत करता है, संक्रमण को रोकता है और अनिद्रा को दूर करता है। कितने सारे फायदे हैं, तो विंटर सीजन में इसे ज़रूर खाएं और इसका ढेर सारा फायदा उठाएं। आज हम बनाएंगे सोया की कचौड़ी। सोया की कचौड़ी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है। इसे बनाने के लिए हमने सोया को धुल करके काट लिया है। इसको एकदम बारीक काटना है, मोटी डंडियाँ हटा करके। और आटा हमने ले लिया है, जितना भी आपको कचौड़ी बनाना हो उस हिसाब से आटा ले सकते हैं। कचौड़ी को और भी ज़्यादा टेस्टी बनाने के लिए हम इसमें डालेंगे थोड़ी सी अजवाइन, इसे क्रश करके डालेंगे। अजवाइन से बहुत अच्छा टेस्ट आता है। थोड़ी सी हम कसूरी मेथी डालेंगे, इसको भी क्रश करके डालेंगे। अगर आप कसूरी मेथी नहीं डालना चाहते हैं तो ना डालें, क्योंकि सोया ही काफ़ी है, बहुत ही अच्छा टेस्ट बन जाता है। नमक डालेंगे थोड़ा सा, दो चम्मच के करीब तेल डालेंगे और इन सारी चीज़ों को हम अच्छे से मिला देंगे। सारी चीज़ें अच्छे से मिल जाएं तब थोड़ा-थोड़ा पानी डालकर हमें इसे सख्त गूँथ कर तैयार करना है, क्योंकि थोड़ी देर बाद आटा काफ़ी सॉफ्ट हो जाता है, तो इसे सख्त ही गूँथ कर तैयार करें और 10 मिनट के लिए इसे सेट होने के लिए रख देते हैं। 10 मिनट बाद आटा सेट हो गया है। अब हम इसकी बनाएंगे कचौड़ियाँ। कचौड़ियाँ आप चाहे तो इसे पूड़ी की शेप में भी बना सकते हैं या छोटी-छोटी सी लोइयाँ बनाए तो कचौड़ी के शेप में बना सकते हैं। जितना छोटा बड़ा आप बनाना चाहते हैं उतनी बड़ी लोइयाँ बनाएं। इसे गोल शेप दें और थोड़ा सा सूखा आटा लगाएं। कचौड़ियों को हल्का मोटा बेलकर तैयार करें ताकि ये फूली फूली सी बने। कचौड़ियाँ हल्की मोटी रहेंगी तो ज़्यादा ही अच्छी लगती हैं, बहुत ज़्यादा पतला नहीं करना है। ऐसी ही सारी कचौड़ियाँ बना लेंगे। कचौड़ियों को हमने बेल लिया है और कढ़ाई में हमने तेल भी गर्म होने को रख दिया है। तेल गर्म है, मीडियम गर्म होना चाहिए, ना बहुत ज़्यादा ना ही बहुत कम। तेल में हम कचौड़ियों को डाल देंगे और एक बार में जितनी कचौड़ियाँ आराम से आ जाएं उतना ही डालें। इसे अलट पलट कर हमें हल्का सुनहरा होने तक तलना है। अभी हम गैस के फ्लेम को हाई कर लेंगे ताकि ये कचौड़ियाँ फटाफट से सुनहरी हो जाएं। जब आपको लगे तेल ज़्यादा गर्म हो गया है तो गैस के फ्लेम को एकदम लो कर दें और हाई फ्लेम लो फ्लेम पे कर करके इन कचौड़ियों को हमें हल्का सुनहरा होने तक निकालना है। और ये कचौड़ियाँ इस तरीके से लो फ्लेम हाई फ्लेम करके निकालेंगे तो कचौड़ियाँ एकदम करारी करारी सी बनेंगी और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है ये खाने में। इसे आप अपनी मनपसंद किसी भी सब्जी के साथ खा सकते हैं या chhole ke sath खा सकते हैं। इसका टेस्ट बहुत ही बढ़िया लगता है। आप एक बार इस तरीके से कचौड़ी बना करके खाएं और मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं कि आपको ये कचौड़ी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगी या नहीं। तो सिंपल सिंपल कचौड़ी बनाने से अच्छा है कि आप उसमें कुछ ऐसा डाल दें कि टेस्ट भी बढ़ जाए और स्वास्थ्य के लिए और भी ज़्यादा लाभदायक हो जाए। तो ये कचौड़ियाँ खाने में तो टेस्टी है ही और बहुत ही ज़्यादा हेल्दी भी है। दोस्तों, ये वीडियो आपको पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।